Good morning to all my dear student. Today we discuss about Neotropical region. Previous video में हमने आपको पैली आर्कटिक रीजन तथा नी आर्कटिक रीजन के बारे में बताया था। आज हम Neotropical region के बारे में चर्चा करेंगे कि Neotropical region क्या है, इसका भौगोलिक वितरण क्या है, यहाँ पे जो फौना पाया जाता है, जंतु जात पाई जाती है, उसमें क्या विविधता है और ये किस प्रकार से इसका वितरण पाया जाता है। फर्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ के जियोग्राफिकल लिमिट की कि यह क्षेत्र जो Neotropical region है यह कहाँ तक फैला हुआ है, इसकी सीमाएँ क्या हैं, जियोग्राफिकल लिमिट और भौगोलिक सीमाएँ। भौगोलिक सीमाओं की बात करते हैं हम तो यह जो क्षेत्र है यह Mexico, Brazil, West Indies, Chile और गैलापागोस आइलैंड, इन देशों में यह फैला हुआ है और आइलैंड में फैला हुआ है। या इस क्षेत्र के अंतर्गत Mexico, Brazil, West Indies, Chile, Galapagos द्वीप सम्मिलित हैं या कंसिस्ट किए जाते हैं। क्लाइमेट के बारे में बात करते हैं हम यहाँ के, तो प्राणियों का जो अधिकतम ये वाला जो क्षेत्र है यह प्राणियों के लिए अधिकतम आवास उपलब्ध कराता है और यह मोस्टली ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। इस क्षेत्र की एक खास बात है कि यहाँ वर्ष भर एक तो तापमान जो टेम्परेचर है वो अधिक रहता है और एक यहाँ पे जो औसत वर्षा का है, रेन का, रेन का जो औसत होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। इन दोनों का कारकों के कारण, टेम्परेचर एंड रेन, इनके कारण यहाँ का मौसम जीव जात के लिए बहुत अधिक, प्लांट्स के लिए और एनिमल दोनों के लिए बहुत अधिक अनुकूलित होती है। तो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ जैव विविधता बहुत अधिक रिच पाई जाती है या बहुत अधिक जैव विविधता यहाँ पाई जाती है। वो इसलिए कि इस क्षेत्र की जो भौगोलिक कंडीशन है वो जीवों के लिए बहुत अधिक अनुकूलित होती है। टेम्परेचर और पानी की यहाँ पर प्रचुरता पाई जाती है, इसके कारण यहाँ पर जो एंडेमिक स्पीसीज हैं वो भी बहुत अधिक पाई जाती हैं और जैव विविधता भी बहुत अधिक पाई जाती है। यहाँ पे घास के मैदान, घने वन प्रचुरता में पाए जाते हैं। इस क्षेत्र को हम डायग्राम के ज़रिए देख लेते हैं कि यह क्षेत्र कहाँ तक फैला हुआ है, जो इजी हो जाएगा आपको याद करना। तो यहाँ आप ये देखें कि ये जो Neotropical region है ये वाला, ये वाला जो रीजन है इसे हम Neotropical के नाम से जानते हैं। इसमें ये यहाँ पे जो ये रीजन है आप देख रहे हैं, यहाँ पे वेस्ट इंडीज वाला रीजन है, इधर यहाँ पे गैलापागोस आइलैंड यहाँ पे पाया जाता है। इसके अंतर्गत ये जो तटीय सीमा है यहाँ पे, ये चिली की तटीय सीमा है, चिली जो देश है उसकी सीमा है। इसके अलावा इसमें ब्राज़ील, मैक्सिको सम्मिलित हैं। तो ये जो आप ये कह सकते हैं कि जो साउथ अमेरिका वाला कंप्लीट जो रीजन है, साउथ अमेरिका वाला, यह Neotropical के अंतर्गत आता है। इस क्षेत्र को हम, जिसमें अमेजन के वर्षा वन पाए जाते हैं, आपने सुना होगा अमेजन के वर्षा वन, अमेजन नदी यहीं पे पाई जाती है और अमेजन के वर्षा वन भी यहीं पाए जाते हैं, जिन्हें पृथ्वी के लंग्स के नाम से भी जानते हैं। यह काफ़ी महत्वपूर्ण प्रदेश है। एक बार पुनः देख लें आप, ये जो साउथ अमेरिका वाला रीजन है संपूर्ण, ये रीजन Neotropical region कहलाता है, जिसके अंतर्गत Chile, Brazil, Mexico and West Indies आते हैं और गैलापागोस द्वीप भी आता है। फौना और यहाँ का जंतुजात, जंतुजात के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर इस क्षेत्र में बहुत अधिक विविधता पाई जाती है और 155 फैमिली के यहाँ पे वर्टिब्रेट्स पाए जाते हैं, जो कि अपने आप में बहुत अधिक संख्या दर्शाता है और बहुत अधिक विविधता दर्शाता है। और जो खास है यहाँ कि यहाँ लगभग उनतालीस फैमिली की एंडेमिज्म स्पीसीज पाई जाती हैं। उनतालीस फैमिली ऐसी हैं जिनमें एंडेमिज्म स्पीसीज पाई जाती हैं। तो ऐसी स्पीसीज केवल यहीं पे पाई जाती है। तो स्पीसीज जो रिचनेस है वो बहुत ज़्यादा है। उनतालीस फैमिली में से दस मैमल्स की फैमिली है जो यहीं पाई जाती हैं, तेईस एवीज की। एवीज की दृष्टि से देखें और पक्षी जात की दृष्टि से देखें तो इस क्षेत्र को हम चिड़ियों का प्रदेश के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत अधिक विविधता पाई जाती है। और दो रेप्टाइल्स के फैमिली हैं जो एंडेमिज्म के रूप में पाई जाती हैं और चार एम्फीबियंस फैमिली एंडेमिज्म स्पीसीज के रूप में पाई जाती हैं। तो ये क्षेत्र बायोडाइवर्सिटी की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है और बहुत अधिक रिच है। किसी भी क्षेत्र में यदि एंडेमिज्म स्पीसीज अधिक होती है तो वो बायोडाइवर्सिटी की दृष्टि से भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। अब हम प्रत्येक वर्ग के हिसाब से प्रत्येक वर्ग में पिसीज, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और मैमल्स के बारे में बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे जीवों का डिस्ट्रीब्यूशन पाया जाता है और कौन-कौन से जीव बहुतायत में यहाँ पे पाए जाते हैं। तो पिसीज में यहाँ मोस्टली जो फ्रेश वाटर फिशेज हैं वो पाई जाती हैं। इसके अंदर कैट फिशेज हैं वो पाई जाती हैं। इसके अलावा भी है इसमें टॉर्पीडो है, लेपिडोस्टियस है, लेपिडोसाइरन है, ये यहाँ पे पाई जाती है।
एम्फीबियंस में यहाँ पे हमने आपको बताया था कि एम्फीबियंस के चार फैमिली ऐसी हैं जो केवल यहीं पे पाई जाती हैं, एंडेमिज्म स्पीसीज के रूप में पाई जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे राना, इंडियन बुलफ्रॉग के नाम से भी जानते हैं, वो यहाँ पर भी पाया जाता है। टोड है, हाइला, न्यूट, ये सभी पाए जाते हैं। रेप्टाइल्स और सरीसृप वर्ग, सरीसृप वर्ग में यहाँ पे बहुत अधिक विविधता पाई जाती है। यहाँ टर्टल, कछुए जिन्हें हम बोलते हैं, क्रोकोडाइल, मगरमच्छ, घड़ियाल, गीको, टिफ्लॉप्स, कोरल स्नेक जो काफ़ी कलरफुल होता है, पिट वाइपर यहाँ पर पाए जाते हैं। एवीज, इस प्रदेश में हमने आपको पहले भी बताया था कि तेईस फैमिली ऐसी हैं जो एंडेमिज्म के रूप में पाई जाती हैं। यहाँ कुल टोटल लगभग सड़सठ फैमिली के पक्षी जात पाए जाते हैं। तो बहुत अधिक विविधता पाई जाती है यहाँ पे पक्षी जात में, इसीलिए इस क्षेत्र को चिड़ियों के प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। इस क्षेत्र को चिड़ियों का प्रदेश भी कहते हैं। यहाँ पर रिया, टेनेमस, बगुला, सारस, बतख, कबूतर, तोता, वुडपैकर, सवेलो, आइविस, किंगफिशर, पफ चिड़िया, जैकाना, पादप कटर, ऑयल चिड़िया, ये सभी यहाँ पर पाए जाते हैं। तो पक्षी जात में इस क्षेत्र में बहुत अधिक विविधता पाई जाती है। तो यहाँ एक क्वेश्चन बनता है कि किस प्रदेश को या किस रीजन को चिड़ियों के प्रदेश के रूप में जाना जाता है? तो नी Neotropical region को चिड़ियों के प्रदेश के रूप में जाना जाता है, Neotropical region को ना। या दूसरा क्वेश्चन हम जनरली बोले कि वो साउथ अमेरिका वाला जो रीजन है, साउथ अफ्रीका रीजन या चिली, मैक्सिको किस प्रदेश के अंतर्गत आते हैं, तो भी आप बता सकते हो Neotropical region. मैमल्स, मैमल्स में भी यहाँ बहुत अधिक विविधता पाई जाती है। बत्तीस फैमिली के यहाँ पे मैमल्स पाए जाते हैं, थर्टी टू फैमिलीज़ के यहाँ पे मैमल्स पाए जाएंगे, जिनमें दस फैमिली ऐसी हैं जो कि एंडेमिज्म के रूप में या मूलज प्रजाति के रूप में पाई जाती हैं। कुछ यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, जैसे हेजहॉग, मॉल, बीवर्स, हाइना, घोड़े यहाँ एब्सेंट होते हैं। अर्थात हेजहॉग, मॉल, बीवर्स, हाइना, घोड़े यहाँ पे नहीं पाए जाते हैं। यहाँ केवल नई दुनिया के बंदर, खरगोश, हिरण, सेही, गिलहरी, आर्मडिलो और टापिर यहाँ पे पाए जाते हैं।
इस रीजन को, इस क्षेत्र को चार सब रीजन में बांटा गया है, जो कि देशों के नाम के आधार पे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट है इसमें चिलियन रीजन, इसमें चिली वाला जो रीजन आ जाएगा, जो कोस्टल एरिया है चिली का, चिली वाला, चिली जो देश है उसका कोस्टल एरिया है, वो संपूर्ण रीजन चिलियन सब रीजन कहलाएगा। ब्राज़ीलियन सब रीजन, इसके अंतर्गत ब्राज़ील आएगा, ब्राज़ील, ब्राज़ील देश का जो रीजन है वो इसके अंतर्गत आएगा। मैक्सिकन रीजन, इसमें मैक्सिको वाला क्षेत्र आएगा। एंटीलियन रीजन में वेस्ट इंडीज वाला क्षेत्र आता है। तो ये चारों काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसके चार क्षेत्र हैं जो कि चार देश, तीन तो देशों के नाम के आधार पर हैं और फोर्थ है जो वेस्ट इंडीज वाला रीजन है उसे हम एंटी एंटीलियन रीजन के नाम से जानते हैं। तो इन्हें याद करना भी आसान है। जैसे आपने तीन देशों के नाम याद कर लिए, Chile, Brazil, Mexica, Mexica, Mexico, तो इन्हीं के नाम पे आपने चिली से चिलियन, ब्राज़ील से ब्राज़ीलियन, मैक्सिको से मैक्सिकन रीजन, ये तीन हो जाते हैं। और फोर्थ आप याद कर लेंगे एंटीलियन, एंटीलियन रीजन। तो ये चार सब क्षेत्रों में Neotropical region को बांटा गया है। यहाँ आप नोट कर लें तो यहाँ पे एक स्मॉल क्वेश्चन बनता है, छोटा क्वेश्चन बनता है पहला, कि चिड़ियों के प्रदेश के रूप में किस क्षेत्र को जाना जाता है। और सेकंड जो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है वो ये है, Neotropical क्षेत्र के भूभौगोलिक वितरण और यहाँ के फौना का विस्तार से वर्णन कीजिए, या न्यू Neotropical region का विस्तार से वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन यहाँ पे बड़ा बनता है और पिछले कई बार से ये जो छह रीजन है इनमें से एक रीजन एक बड़े क्वेश्चन के रूप में जनरली आता रहता है। Thanks for student for listening me.